A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस है B L S C L S M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट्स वीडियो में हम कवर करने वाले हैं ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है advertisement for the engagement for limited और जो फिक्स पीरियड है contract बेसिस पे। तो ये कहाँ से निकला हुआ है? Central Institute of Petrochemical Engineering and Technology C I P E T an autonomous body under the Ministry of Chemical and Fertilizer Government of India के अंतर्गत ये आता है। तो किस पोस्ट के लिए निकला हुआ है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा और बाकी जो जनरल इन्फॉर्मेशन है वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पे इन जो सी आई पी ई टी के बारे में यहाँ पे कुछ बातें की लिखी हुई हैं जो कि आप पढ़ सकते हैं आप चाहें तो। तो किस पोस्ट के लिए, अच्छा ये कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है तो इसको आप मेंशन करें। तो किस किस पोस्ट के लिए निकला हुआ है, यहाँ पे पे स्केल रहेगा क्या, नंबर ऑफ पोस्ट क्या है, कौन से पोजीशन के लिए है, सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो लेक्चरार यहाँ पे केमिस्ट्री हो गया, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, जो प्लास्टिक इंजीनियरिंग हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, या वर्कशॉप प्रैक्टिस हो गया, असिस्टेंट प्लेसमेंट कंसल्टेंट और सेवन्थ नंबर पे है Assistant Librarian. तो Assistant Librarian की जो जहाँ पे पे स्केल जो रहेगा यहाँ पे बीस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार पर मंथ यहाँ पे मिलेगा, कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे है, नंबर ऑफ पोजीशन जो है वो एक है। For detail information on eligibility criteria, educational qualification and experiences, general term and condition जो है, कैंडिडेट्स एप्लीकेशन जो है वो मतलब और भी चीज़ों के लिए आप इनके वेबसाइट पर विजिट करें और वहाँ पे आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है प्रोवाइड किया जाएगा। इन्होंने यहाँ पे लिखा है applica applicants in the prescribe form along with the necessary जो इनक्लोज़र है सेंड करना है आपको सील एनवलप में। इनके जो इन्होंने जो एड्रेस यहाँ पे दिया है, हल्दिया सिटी सेंट्रल, हल्दिया जो पूर्वा मेदिनीपुर जो है वेस्ट बंगाल में आपको यहाँ भेजना है। रजिस जो रजिस्ट्रेशन है स्पीड पोस्ट या किसी भी तरीके से आप भेज सकते हैं। तो इसके लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा और बाकी जो इन्फॉर्मेशन जैसे लास्ट डेट जो है इसको भेजने का वो इकतीस तीन दो हज़ार बाईस है, तो इस बात को भी ध्यान रखें आप।
तो यहाँ पे देखिए एसेंशियल जो क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंसेस है डिटेल यहाँ पे मेंशन किया गया है हर पोस्ट के अकॉर्डिंग। तो आपको बता देते हैं जो लाइब्रेरियन की वैकेंसी निकली हुई है उस पोस्ट के लिए क्या-क्या जो यहाँ पे क्वालिफिकेशन और बाकी जो चीज़ें रहेंगी। तो यहाँ पे देखिए essential qualification and experiences, assistant librarian minimum qualification full time जो फर्स्ट क्लास बी लिव यहाँ पे मांगा गया है, B lib science with post graduation diploma अगर आपने कर रखा है लाइब्रेरी साइंस में, इंफॉर्मेशन साइंस विद टाइपिंग आपको आना चाहिए, पीसी ऑपरेशन मतलब ऑपरेट करना आना चाहिए। तो फुल टाइम का मतलब है आपने यहाँ पे अगर रेगुलर से कर रखा है तभी आप इसके लिए अप्लाई करें। अगर आप ओपन से हैं तो maybe they they will not consider you as an XP मतलब एलिजिबल कैंडिडेट्स। एक्सपीरियंसेस में मिनिमम एक साल का यहाँ पे रेलेवेंट पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांग मांगा गया है। शुड बी जो कन्वर्जेंट है विद जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है लाइक डीडीसी या यूडीसी आपको आना चाहिए। Knowledge of library management software like जो न्यू जेन लैब है, कोहा है, ये सब आपको आना चाहिए। उसके अलावा knowledge of digital library software like जो ग्रीन स्टोन हो गया, डी स्पेस हो गया एक्सेट्रा। मस्ट हैव द जो जील टू लर्न लेटेस्ट जो टेक्नोलॉजी, आपके अंदर एक तरह से उत्सुकता होना चाहिए, एक मतलब ललक होनी चाहिए लर्न करने के लिए न्यू टेक्नोलॉजी और बाकी जो चीज़ें हैं। Should independently handle the library, आपके अंदर इतनी क्षमता होनी चाहिए कि आप इंडिपेंडेंटली लाइब्रेरी को हैंडल कर कर सकें और आईटी स्किल आपको अंदर होनी चाहिए डेटाबेस के रिगार्डिंग। उसके अलावा जो पे स्केल आपको बताई दिया था बीस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार मिलेगा। मैक्सिमम जो टर्म है यहाँ पे एंगेजमेंट ऑफ CONTRACT बेसिस पे वो एक साल है और यहाँ पे रिन्यूएबल है up to three year based on the जो परफॉर्मेंस और बाकी जो चीज़ें हैं, अगर वो आपका अच्छा रहता है और उनको अच्छा लगता है तो आपका एक्सटेंड भी कर सकते हैं। तो ये था पूरा इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन। और इसके अलावा अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ प्राप्त करना है तो इनके वेबसाइट पे ज़रूर विजिट करें और बाकी जो इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ आप चाहें तो यहाँ पे कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं। अगर हमारे बस में होगा तो हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।